दोस्तों फ्रूट खाना सेहित के लिए फाइदेमंद होता है लेकिन आज हम सूपर फ्रूट के बारे में जानेंगे इस फ्रूट का नाम है ड्रेगन फ्रूट इस फ्रूट को कमलम या पिताया के नाम से भी जाना जाता है यह है कैक्टस प्रजाती का एक फ्रूट है इस फ् और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है ड्रेगन फ्रूट दो रंके होते हैं लाल गुदे वाला और सफेद गुदे वाला ड्रेगन फ्रूट इम्योन सिस्टम को स्ट्रॉंग बनाता है और कॉंस्टिपेशन को भी ठीक करता है यह बलड शुगर को कंट्रोल तो मात्रा में कैल्σιम होता है कठ्या या कैल्σιम की कमी होने पर द्रेगन फ्रूट खाना चाहिए अंटि ओक्सिडन्ट से भरपूर होता है और विटामिन सी भी बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है चलिए देखते हैं how to cut dragon fruit dragon fruit को कैसे काटे dragon fruit को नास्ते में खाया जाए तो ये दिन भर हमें तरो ताजा रखता है dragon fruit खाने के बाद दही वे पानी ना पिये दिन भर में एक dragon fruit खाया जा सकता है यह fruit heart attack की संभावना को भी कम कर देता है fruit antioxidant से भरपूर होता है और इसमें vitamin c भरपूर मात्रा में पाया जाता है यदि इसको अधिक खा लिया जाए तो lose motion भी हो सकते हैं आप इस बात का ध्यान रखे एक दिन में एक ही dragon fruit खाएं यह एक विदेशी fruit है और market में इसकी अधिक मांग होने की वज़े से यह market में महंगा मिलता है भारत में कच्छ में इसकी खेती शुरू की गई है dragon fruit की तासीर ठंडी होती है इसको अगर रात में खा लिया जाए तो जुखाम भी हो सकती है आप कोशिस करें इसको नास्ते में ही खाएं इस वलका स्वात तरबूज के जैसा मीठा होता है विशेश कर जिन व्यक्तियों को अस्थमा है वो इस fruit को रात में ना खाएं मैं आशा करती हूँ आप इस fruit के फायदे जान पाएं होंगे यह एक super fruit है अगर आपको हमारे इस वीडियो से थोड़ी जानकरी प्राप्त हुई है तो हमारे वीडियो को like and share करें